हम जब complex number पढ़ते थे यह तो पढ़ा होगा आपने तो डिवार्ड साब ने कहा बहुत important theorem दिए उन्हों ने कि अगर cos theta plus i sin theta है ध्यान रखिएगा cos theta plus i में i sin के साथ ही होना चाहिए अरे आपने iota पढ़ा i ब्रावर under root minus 1 complex number में यह i है complex number है ना यह i square की value minus 1 i cube की value minus i i power 4 की value 1 है वही आई है तो उन्हों ने कहा अगर हम cos theta plus i sin theta करें और नहीं और इसकी power n करें n कुछ भी हो सकता है मतब natural number भी है negative भी हो सकता है कुछ भी हो सकता है तो यह n जो है ना वो इसके angle के multiple में आ जाता है मतब यह बन जाता है cos n theta plus i sin n theta यह बहुत tough नहीं है अगर cos theta 1 plus i sin theta 1 1 into cos theta 2 plus i sin theta 2 multiply करिए तो आएगा cos theta 1 plus theta 2 plus i sin theta 1 plus theta 2 अपने आप multiply हो किया जाएगा ठीक है तो अगर n बार multiply करोगे तो आएगा theta 1 plus theta 2 plus theta 3 सब जुड़ जाएगे और चुकि theta same होंगे तो cos n theta जाएगा यह डिमार्ट थरमती ठीक है अच्छा आप जरा समझेगा अगर आपने यह लिखा मालिया इसको आपने z मालिया मालिया आपने z मालिया तो यह एक तो result यह आपको याद करना है cos theta plus i sin theta ठीक है और आपने कहा z की power n क्या होगा तो इसकी power n करोगे ना इसकी power n करोगे तो क्या बन जाएगा यह बन जाएग अगर आपने कहा कि हम z की power minus n करें तो minus कर दो minus n को यह भी लिखा जा सकता ना one upon z की power n अगर तो यहाँ पर क्या हो जाएगा cos minus n theta plus i sin minus n theta मतलब यह इसका derivation हम नहीं बता रहे है यह diet result याद करना है ठीक है cos minus theta plus cos theta होता है और sin minus theta minus sin होता है यानि कि यह result क्या आएगा cos cos n theta minus i sin n theta अब साउधान अगर इन दोनों को add कर दिया जाए इसको और इसको तो i sin theta कर जाएगा ना यह plus minus यानि एक result हमारे पास आएगा z की power n plus one upon z की power n is equal to two cos n theta इसको ध्यान रखेगा यह यूज होगा बहुत भेंकरूप से ठीक है और अगर दोनों को subtract कर देंगे तो subtract करने में इसको बात में लिख रहे हो ना इसका sign बदल जाएगा तो यह हो जाएगा minus यह हो जाएगा प्लस तो कॉस कॉस कर जाएगा ना तो अगर आप सब्टेट करते हो तो आएगा z की power n minus one upon z की power n is equal to I got 2i sin n theta तो इस result को हम use करेंगे बार बार ठीक है तो यह डिमाज थोर्म का concept है concept बहुत जादा है बहुत detail में यह है लेकि फिलहला आपकी level में इस concept को इस यहीं तक पढ़िए एक और concept माल्या कहीं पर आगया a plus ib यह complex number होता ना कि power n तो क्या इसको open कर सकते हैं आप bracket खोल सकते हैं इसका नहीं खोल सकते हैं या तो हम binamil सरम लगाए तो हालत करा हो जाएगी हमारी तो इसको easy करने के लिए हम क्या करते हैं इसको polar form में change कर लेते हैं तो polar form आपको पढ़ाया गया है intermittent में था कि A मालूम है नहीं मालूम देखिए यह है अरगन डाइग्राम यह real axis है यह imagery axis है ठीक है अगर कोई complex number a plus ib होगा जिसका होता है यहां a b इस point का coordinate क्या होगा a comma b यह दूरी a है यह दूरी b है यह Cartesian system हो गया Cartesian system में अगर किसी point की location आपको बतानी है तो आपको एक origin लेना पड़ता है origin axis से पहले x के अलंग चलेंगे यह दूरी बाद में y के अलंग चलेंगे एक polar system होता है polar system में हम क्या करेंगे हम करेंगे बाई देखो यहां से theta angle पर theta angle पर r distance पर जाओगे यह point मिल जाएगा जिसका coordinate क्या होगा r comma theta यह polar coordinate system होता है आगे चलेंगे cylindrical coordinate system बहुत सारे सिस्टम आएगे फिलाहाल तो यहीं तक है अब हम चाहते हैं कि जो आपका पहले Cartesian system था उसको polar में change कर दें यह बी को r और theta में convert कर दें तो आपको साब साब इस triangle में एक चीद दिख रही है कि अगर यहां पर हम cos theta लगा दें तो cos theta a upon r हो जाएगा ना तो a को क्या लिए सकते हैं r cos theta और अगर हम sin लगा दें तो b को क् sin theta तो अगर हम a और b की जगे यह value रख देंगे तो हमारा system r और theta में convert हो जाएगा इसी वो कहते हैं polar में change करना तो इसको क्या ले सकते हैं r cos theta plus i r sin theta लेकिन थीटा और r क्या होंगे आपको नहीं मालूम ना तो उसको निकालने की तरीका क्या होता है theta को वैब करो तो क्या करन तो r square आएगा a square plus b square यहां से r निकल आएगा और dividing कर दो तो 10 theta is equal to b upon a यहां से theta निकल आएगा निकल आएगा ना तो हम यहां पर value रख करके r और theta को निकाल करके polar form change कर लेंगे फैदा क्या होगा जब यह value अच्छा r निकल आया है और theta भी निकल आया आपका जब यह value उठा कि यहां रखोगे तो यह क्या बन जाएगा r cos theta plus i r sin theta की power n बन जाएगा ना यहां से common कौन है और r जब रेकेट के बाहर निकल आएगा r की power अंदर क्या बचेगा cos theta plus i sin theta की power n और यह भी बताया गया है डिमार ठोरम कि इसको लिसकते है r की power n इसको लिसकते है cos n theta plus i sin n theta तो यह तरीका होता है कि किसी भी complex number को polar form में change किया जाए और वहां पर डिमार अप्लाई करती है ठीक इसे note करिए फिर एक question लेकि हम बात करते है अब इसका हम trigonality में भी यूज़ करेंगे और हम complex में भी यूज़ करेंगे जारा समझेगा हमसे कहा गया कि nth derivative of 1 upon x square plus a square नि इसके factor हो सकते हैं हमें nth derivative of linear expression पढ़ा है अपने ax plus b square में तो पढ़ा नहीं हमने ठीक है अच्छा अगर इसको हम differentiate करें भी मालिया एक बार differentiate करें तो आएगा आपका x square plus a square की power minus 1 और इसका एक बार differentiation करेंगे तो आएगा minus 1 x square plus a square की power minus 2 into 2x दुबारा करेंगे तो product rule लगाना पड़ेगा तो एक ऐसा result हमको नहीं मिलेगा जिससे by symmetry हम कहे दें कि n bar में ये आएगा नहीं कह सकते ना तो मजबूरी हमारी है कि इसको nth bar nth time जो n time not n time differentiate नहीं कर सकते तो आप क्या करें इसका factor भी नहीं हो सकता तो थोड़ा सा दिमाग ह हमने लगाया देखे अगर हम इसको लिख दें x plus i a into x minus i a कोई दिकत इसको खोलो जारा a plus b a minus b a square minus b square तो actually ये आएगा क्या आएगा x square minus i square a square और i square की value क्या होती है minus 1 तो यानि कि आपका x square plus a square हो जाएगा यानि कुल मिलाकर कि ये break भी हो गया linear में और break नहीं भी हुआ देखा ज़र complex कर दिया अब इसका करेंगे partial fraction अब देखो partial fraction में क्या करेंगे a upon this plus b upon this ऐसे करेंगे ना कभी-कभी idea से भी कर लेते हैं कैसे ideas करते हैं देखे idea क्या होगी ये भी क्यों आइडिया से लगा लेते हैं देखो इसको अभी हम गलत लिख रहे हैं सही लिख रहे हैं हमको नहीं मालूँ इसको अगर हम अलग-अलग कर देंगें ऐसे कर सकते हैं ना अच्छा जब lcm लोगे तो ये चीज़ आ जाएगी और ये आ जाएगा x-ia इधर हो जाएगा और x-ia इधर हो जाएगा तो ऐसा करते हैं इसको minus कर दें इसको plus कर दें तो x-ia इधर हो जाएगा और x-ia इधर हो जाएगा अगर हम plus sign लगाते हैं और lcm लेते हैं तो x-ia plus x-ia i कड़ गया उपर 2x आ जाएगा तो मैं भी बानी आ रही है अगर माइनस लगाते हैं तो x प्लस आईए और माइनस x माइनस आईए ब्रैकेट खुलन क्या बचेगा तो आईए यह बचेगा ना और तो आईए से बाहर डिवाइड कर देते हैं चलेगा वन अपान तो आईए यह नहीं लिखा है नहीं लिखा है यह थोड़ा आईडिया लगा देते हैं भाई इसको लसम लिया हमने यह यहाँ पर आएगा x प्लस आईए और माइनस यह यह यहाँ पर आजाएगा x माइनस आईए और आपान में क्या लिखा है यह अपान में लिखा है x प्लस आईए इंट क्या बाहर डिवाइट कर दिया तो यह तो लिखा हुआ है तो इस प्रकार से idea से भी हम लगाते है ठीक है और idea जब नहीं लग पाती है तब मजबूरी है हमारी तो इस प्रकार से हमने इसको break कर दिया यानि कि इसको अगर हम y माल ले तो आपको dn of y निकलना है y माल ले तो अब बताओ यह linear terms हो गए कि नहीं हो गए हो गए ना linear अब तो degree 1 हो गई next की अब इसको n बार differentiate किया जा सकता है ना तो अगर हम n बार इसको differentiate करें y न निकालें यह तो बाहर भाई साब लिखे रहेंगे यह डिस्टरब करेंगे नहीं तो यहां क्या हो जाएगा dn of x minus ia की power minus 1 माइनस dn of x plus ia की power minus 1 तो 1 upon 2 ia तब इसको n बार differentiate करोगे तो formula क्या होता है minus 1 की power n into factorial n यहां पर ax plus b के हिसाब से a क्या है वह तुस्से कोई दिक्कत नहीं है upon में x minus ia की power n plus 1 minus minus 1 की power n into यहां भी a क्या है 1 है into factorial n upon x plus ia की power n plus 1 पहुंचे यहां तक अब देखिए अब हमको यह i हटाना है तो हम करेंगे क्या x plus ia को गर उपर ले जाओ तो क्या बन जाएगा यह x plus i8 power minus n minus 1 पहुंचे बनेगा न यह भी उपर चला जाएगा तो हम क्या करेंगे इसको polar formation करेंगे क्या में polar में हमने क्या मान लिया कि let x को कुछ assume कर लो x को assume कर लो और r को assume कर लो तो x को हम क्या assume करते थे r cos theta और a को क्या assume करेंगे r यह थो हमने बताया था भी कि जो आपका i के साथ है वो sign वाना जाएगा तो यहाँ जब रखेंगे यह क्या है आपका x minus ia की power minus n plus 1 बाद में हम यहाँ यूज़ करेंगे न एक question number इसको आप 1 डाल दो बाद में यूज़ कर minus n plus 1 x को क्या लिखेंगे आप r cos theta minus i a को क्या लिखेंगे आप r sin theta की power minus n plus 1 minus x को क्या लिखेंगे आप r cos theta plus i a को क्या लिखेंगे आप r sin theta की power minus n plus 1 ठीक है अभी हम r और theta की value नहीं निकाल नहीं तो हमारा answer आजाएगा तो simple सी बात है answer में r भी आएगा और theta भी आएगा तो बाद में r और theta निकालके हम वहाँ पर substitute कर देंगे ठीक है यहां से क्या common दिख रहा है r r जब बाहर निकलेगा तो यह power चढ़ जाएगा उस पर तो r की power minus n plus होना जाएगा अंदर क्या पुचेगा अंदर पुचेगा cos theta minus i sin theta की power minus n plus 1 ठीक है minus यहां से भी यहीज़ीद कामन है r तो r की power minus n plus 1 यहां क्या पुचेगा cos theta plus i sin theta की power minus n plus 1 अब यहां पर आप demure theorem अप्लाई कर सकते हैं अब आप कहेंगे demure में तो आपने यहां plus बताया था minus भी चलेगा कैसे देखें अगर यहां minus लगा है तो हटाएचा minus को r की power minus n plus 1 हमने पूर इस कामन ले लिया है ठीक है यहां देखें हमने इसको minus खटा ना है यह कैसे हटेगा देखें यह लिए देए cos minus theta plus i sin minus theta हट गया minus अगर इसको open करेंगे तो यही तो आएगा और इसकी power कितनी है minus का n plus 1 ठीक है minus यहां तो कोई दिक्कत है नहीं तो आएगा cos theta plus i sin theta की power minus n plus 1 देखें बेसिक जो आपका element intermediate का वो तो clear होना चाहिए तो यह क्या है arc पार minus n plus 1 अब ज़रा यहां देखिए हम डिवार अप्लाई कर रहे है इसका multiply यहां हो जाएगा ना यह minus है ना तो जब multiply यहां करोगे तो यह plus हो जाएगा ना तो यह क्या बन गया angle क्या बन गया cos n plus 1 theta यह बन गया angle cos का और plus i sin का भी बन जाएगा n plus 1 theta bracket मत close करेए minus अंदर operate करेंगे यहां भी यह angle आजाएगा तो आएगा minus update कर रहो है जब आप minus यहां angle करोगे तो cos minus theta minus plus cos theta होता है और minus अलेड़ी पीछे से लगा हुआ है तो sign क्या हो जाएगा minus रहेगा ना अभी हम इसकी बात कर रहे है जब आप यह angle अपरेट करोगे तो angle negative हो जाएगा ना और cos minus theta is equal to plus cos theta और पीछे से minus जा रहा है तो minus रहेगा ना तो minus का आएगा cos n plus 1 theta आप देखिए जब angle इससे अपरेट होगा तो angle इसका negative हो जाएगा यहांने sin minus theta और sin minus theta is equal to minus sin theta minus sin theta और यह minus अंदर गया तो sin क्या हो गया plus तो plus में आएगा इड़ाइट कर दिया हमने sin n plus 1 theta ठीक है यह cause वाला term इससे cancel हो जाएगा और sin वाला 2 आई भी तो आएगा sin वाला 2 times आएगा न पहुचिए यहां तक अब देखिए यह क्या होगा यह आएगा आपका r की power minus n plus 1 into यह आएगा 2i sin n plus 1 theta यह आपने x plus i यह वाला लिया है न क्यावल तो equation 1 में पूट कर देते है putting this value in equation 1 you are using this result using this result in equation 1 equation 1 आपका था क्या nth derivative आप y का निकाल रहे थे ना तो यह आया कितना था यह आया था आपका minus 1 की power n हमने common ले लिया into factorial n upon 2i upon 2i और bracket में यह कहानी थी पूरी तो इस पूरी कहानी को हमने मान करके लिखा तो इसकी value क्या आगई इसकी लिए आर की power minus n plus 1 into 2i sin n plus 1 theta angle को चाहो तो curly bracket में बंद कर दो ठीक है यह i और i कड़ गया 2i दोनों 2 भी कड़ गया तो यह क्या बचा यह बचा आपका r और theta के टब में एक relation आया यह आगया आपका minus 1 की power n into factorial n upon a into r की power minus n plus 1 into sin n plus 1 theta अब question यह उड़ता है कि हमारे question में तो r theta था नी r था नी हमने माना है ना तो यहाँ पर आपने क्या माना था जहाँ पर माना था आपने x is equal to क्या माना था r का उस theta और y is equal to क्या माना था r sin theta तो आप यहाँ से r और theta की value निकाल सकते where अब आप यहाँ रखेंगे नहीं लिखने के where r जुकलू क्या होगा under root x square प्लस a square और theta जुकलू क्या होगा tan inverse y upon यह a था ना यह a upon x बस यह answer आपका होगा मताँ आपको यहाँ r और theta रखना नहीं है बता दिना कि r क्या है और theta क्या है ठीक नोट करिए अब देखें कभी कभी क्या होता ऐसा ही question एक आएगा माने आप से कहा गया कि dn of tan inverse x by a इसको differentiate n बार करना है अब tan inverse का differentiation कुछ ऐसा तो आएगा नहीं कि symmetry से आप बता लगा को n बार क्या आएगा तो हम जड़ा एक बार इसको differentiate करते हैं इसको आपने क्या माना है dn of इस वाले चीज़ को अपने y मान लिया है ठीक है तो अगर हम y1 करें यहनि d by dx of tan inverse x by a करें तो बता सकते हैं इसका differentiation क्या होगा tan inverse x का क्या होता है d by dx of tan inverse x 1 प्लस x square होता है याद कले यह फामने देखो याद होने चीज़े 1 प्लस यह x square अपन a square आएगा और x अपन a का फिर करेंगे तो 1 अपन a आ जाएगा तो यह जब lcm लोगे तो आपका a square lcm लोगे a square उपर जाएगा एक a cancel हो जाएगा तो आपका आएगा a upon x square प्लस a square आएगा अब बताएगे जो पीछे वाला भी कर रहे थे question वो यही पे था न आप तो आप इसको क्या करेंगे आप इसको आप x प्लस i a और x माइनस i a कर देंगे इसको अलग-अलग करना पड़ेगा तो अलग-अलग करने के लिए आपने क्या किया था देखे आपने क्या था 1 upon x माइनस i a किया था माइनस 1 upon x प्लस i a किया था ठीक है यह a पहले से है जब इसको solve करेंगे तो उपर क्या आएगा 2 i a तो बाद में बाहर 2 i a से डिवाइट किया था इसको किया था अपने इसके पहले वाले कोश्म यही किया है ना तो अब यहां पहुँच गए आप अब आप कितनी बार इसको differentiate करेंगे n minus 1 बार करेंगे क्योंकि एक बार आप आप अलेडी इसको differentiate कर चुके है ठीक है जब आप y n निकालेंगे आप इसका जब y n निकालेंगे तो इस पले value अब इसका यह क्या लिखा है 1 upon 2 i इसका लिखेंगे d n minus 1 of x minus i a की power n minus 1 क्या लिख रहा हूं minus 1 और minus d n minus 1 of x plus i a की power minus 1 सब्सक्राइब आप जहाँ जहाँ आपने n लिखा है वहाँ क्या हो जाएगा n minus 1 एक बार कम हो जाएगा चुकि आप differentiation इसका करना है और ये एक बार differentiate हो चुका है जिसलिए अगर आपको इसको n बार करना है एक बार कर चुके हो तो जो बचेगा उसको एक कम बार करोगे न अब पूरा तो पीछेवारा प्रूफ है सब्सक्राइब नोट करिए इसको